नमस्कार दोस्तों, this is binge Guru और एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज है नवरात्रे ख़त्म हो चुके हैं और आज है विजयदशमी और कुछ ना कुछ कोई ना कोई इतने साल उपवास रखने के बाद कुछ ना कुछ चाहता है कि नॉन वेजिटेरियन फूड खाए। तो हम एक्चुअली ऐसा कुछ वीडियो के लिए नहीं निकले थे आज, बट चलते चलते एक जॉइंट छोटा सा दिखा रोड के कॉर्नर पे, जो कि सुना है काफ़ी फेमस है। और ये फेमस इसलिए है क्योंकि ये fish सर्व करता है, फ्राइड fish सर्व करता है, फ्राइड चिकन है, कबाब्स हैं। So basically everything is fried on this shop. और मुझे मेरे दोस्तों ने कुछ ने मेंशन किया कि yes you should cover this stall, it is very famous kind of a stall with very good taste of the fish. और सर्दियाँ आपको पता है कि शुरू हो चुकी हैं, अक्टूबर आ चुका है। तो चलते हैं और देखते हैं कि ये कैसे fish बना रहे हैं और क्या क्या बनाते हैं, क्या क्या वैरायटी है इनके पास। तो चलिए दोस्तों। Guys, ये जो शॉप है बिल्कुल मेन रोड पे है, आप मेरे ऑपोजिट देख सकते हैं, बिल्कुल मुनीरका डीडीए फ्लैट्स हैं और इस तरफ जाएंगे तो मुनीरका मार्केट है। ये है फ्लाईओवर जो ओवर ब्रिज है यहाँ पे, और अगर इस तरफ जाएंगे तो आप आईआईटी की तरफ जा रहे हैं। तो ये है शॉप यहाँ पे और ये हैं जावेद भाई और ये है इनका मेन्यू। fishfry है, fish fry, chicken fry, chicken seekh, chicken lollipop है और बिल्कुल डीडीए फ्लैट्स के ऑपोजिट है। आप देख सकते हैं किस हिसाब से ये लोग बिजी हैं अभी। और जावेद भाई, कितने टाइम से है ये शॉप?
शॉप तो बहुत पुराना है,
काफ़ी पुराना है। कितने साल हो गए?
बहुत कम से कम मेरे जन्म भी नहीं हुआ तब का हुआ है।
आप जन्म हुआ था तब का है?
हाँ, उससे पहले का ही हुआ है।
कब हुआ था आपका जन्म?
तो 35 साल पुराना है सर।
<laughs> 35 साल पुराना है। तो आपके फादर चलाते थे पहले?
आज तो हो गए। हाँ सर।
अच्छा, तो स्पेशलिटी क्या है? मतलब fishfry की है और chickenfry भी है।
हाँ, chickenfry है, चिकन कबाब है, चिकन लॉलीपॉप।
ये आप गाइस देख सकते हैं, ये हैं इनके चिकन कबाब और ये है चिकन जो फ्राई किया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं, छोटी सी एमसीडी की अप्रूव शॉप है और ये है इनका मेन्यू है या जो भी है, जावेद है इनका नाम। तो Sector 4 है, ऑपोजिट डीडीए मुनीरका, RK Puram sector 4 कहेंगे। और अब इस टाइम पे देख सकते हैं काफ़ी भीड़ लगी हुई है, यहाँ पे लोग हैं अभी।
और इनसे कुछ लोगों से जानते हैं कि क्या है यहाँ पर टेस्ट और क्यों वो ये वापस आते हैं। साहब हैं हमारे साथ में जो ऐसे लग रहा है कि काफ़ी टाइम से यहाँ पे आते हैं। क्या नाम है सर आपका?
निखिल,
निखिल जी हैं जो, और ये अपना खाना एंजॉय कर रहे हैं। क्या लिया आज आपने?
chicken and kebab.
Chicken and कबाब आप देख सकते हैं। और you have been coming regularly यहाँ पे, काफ़ी टाइम से आते
हाँ, कितना हो गया जावेद भाई? 3-4 साल ज़्यादा हो गया ना।
हैं, 3-4 साल से आप रेगुलर आ रहे हैं। और यही क्या ट्राई करते हैं?
Chicken and fish.
Chicken, fried chicken and fish. तो so this is the taste that brings you back again and again.
Right sir.
Very nice, very nice. तो आप देख सकते हैं लोग खड़े होके खा रहे हैं यहाँ पे और बिज़ी है। और ज़्यादा सर्दियों में fish बिकती है आपकी?
हाँ, कल से तो बहुत जोर अच्छा चलेगा।
कल से रश हो रहा है क्योंकि नवरात्रे ख़त्म हो गए हैं उसलिए, राइट?
मौसम भी चेंज हो गया।
मौसम भी चेंज हो रहा है और सर्दियों में लोग fish खाना पसंद करते हैं। तो गाइस चलते हैं आगे। तो गाइस हमारे साथ है रोहित जी जो अपना मील एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे। तो रोहित जी पहली बार आए हैं आप क्या?
First time
अच्छा, फर्स्ट टाइम आए हैं। और क्या लिया आपने?
मैंने fishfry ली,
fishfry लिया, आप देख सकते हैं। और कैसा, क्या रिव्यू है अभी तक?
एक्सीलेंट है,
अच्छा लगा आपको? अच्छा अच्छा अच्छा। तो स्पेशल मेरे को ये अच्छा लगा, थोड़ा fish में एकदम क्रिस्पी है इनकी, एकदम हॉट है, और जो उसकी आउटिंग है वो इतनी ज़्यादा मोटी नहीं है, मतलब वेरी थिन क्रस्ट है,
काफ़ी क्रिस्पी है,
काफ़ी क्रिस्पी है। हाँ
जो टेस्ट होना चाहिए वो एक्चुअल है।
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे को भी यही लगा, जो टेस्ट होना चाहिए उसके अंदर वही है। Right, thank you and enjoy your meal. Thank you. तो ऑर्डर हमारा आ चुका है, जो हमने ऑर्डर किया है वो ये आप देख सकते हैं। क्या है, fish लेके आए हो? fish फ्राइड है, राइट?
Fish fry.
Fishfry है और साथ में लच्छा है और चटनी है। तो ये हमारा टेबल यहीं रहेगा आज, और दिखाएंगे कि क्या ये देख सकते हैं। 250 ग्राम fish है, 200 रुपये की इन्होंने हमें दी है, और प्याज और चटनी साथ में दी गई है। तो गाइज़ एक बार टेस्ट करते हैं और आपको बताते हैं कैसा है टेस्ट मच्छी का। तो गाइज़ बिस्मिल्लाह करते हैं और ये देखिए गर्मा गर्म है मच्छी, और ये डूबी अपने चटनी के अंदर, और उससे पहले हमने तो गाइज़ इस सीज़न की मैं कहूँगा पहली मच्छी अभी टेस्ट किया आपने। यूजली fish खाई जाती है जो महीने होते हैं जो आर से, जिनमें आर आता है, तो बेसिकली सितंबर से शुरू हो जाती है ये, और अभी है अक्टूबर। It is got very Piping hot I would say, एकदम गरम, एकदम coating is very thin coating it has got. और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू, जो इसको थोड़ा खट्टापन देगी। नींबू डाला है और साथ में लेंगे प्याज। हाँ और ये जो कॉम्बिनेशन है, इन्होंने दिया है प्याज, यूजली दिया जाता है fish के साथ, मूली दी जाती है fish के साथ और हरी चटनी दी जाती है, but this combination is also great. मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। Worth trying it. So guys, this fish मैंने ज़्यादा ऐसे जॉइंट्स पे नहीं खाई है, but tasting for the almost the first time like this. Amritsari machi है, इसको फ्राई किया गया है। टेस्ट is awesome, अच्छी है, मतलब कोई ज़्यादा स्पाइसेस नहीं है, कोई ज़्यादा मिर्ची नहीं है, कोई ज़्यादा बेसन नहीं लगा हुआ है इसके ऊपर। Very thin layer of the coating you can see, और it's actually worth trying. आप देख सकते हैं। और इनकी दूसरी चीज़ हम लेंगे, मे बी चिकन लेंगे, मे बी कबाब्स लेंगे और आपको दिखाते हैं कि कैसा है उसका टेस्ट। तो गाइस हमारा फ्राइड चिकन आ गया, फाइनली फ्राइड चिकन आ गया। क्वार्टर चिकन लिया है और आप देख सकते हो क्वार्टर चिकन में छोटे छोटे पीस आए हैं और इतना गर्म है, इतना गर्म है ये देखो धुआं निकल रहा है इसके अंदर से, धुआं निकल रहा है भाई साहब। बहुत क्रंची है एक तो, काफ़ी क्रंची है चिकन। जो आउटिंग है इसकी, आउटर है, मसाले से एकदम तर है। और ये है मेरा favourite piece, leg piece, chicken leg piece. Good taste, good taste, अच्छे से पका हुआ है। वेरी हॉट, एकदम बढ़िया, गरम गरम। तो guys it's a good snack, it's a very good snack. Fried chicken, although I haven't tried for quite a number of times, but yes, you can have it like occasionally. So occasionally it's good to have things like fried chicken or fish, so it's nice. So guys, taste is awesome for this place. मतलब ठीक है, मैं ये कहूँगा I would rate this preparation to be like 8.5 out of 10। अगर कुछ आप चलते फिरते यहाँ पे आते हैं और कुछ ऐसा चिकन का स्नैक लेना चाहते हैं या fish लेना चाहते हैं जो कि आपको घर पे इतनी लंबी प्रिपरेशन ना करनी पड़े, तो यस, आप यहाँ पे ज़रूर आ सकते हैं। जावेद के जो पॉइंट है, यह चिकन और fish का जो पॉइंट है, ज़रूर आइए। मुनीरका में है, मुनीरका DDA flat के एकदम ऑपोजिट है और it's a good point to have these kind of snacks. और उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा और ज़रूर आइए, ट्राई करिए। और अभी तक आपने मेरे अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, चैनल will grow. और share it, if you like it, do share it with your friends, do share with your family, and I will catch you later in my next video. Thank you so much.